अगनेत्री वैशारी ठककर सुसाइड केस में पुलस ने आउरोपी राहूल नवलानी को गरफतार कर दिया है। पुलस ने राहूल पर 5000 का एनाम घोशित किया था। साथ ही विदेश भागने से रोकने के लिए लुक आउट सर्कुलर भी जारी कर दिया था। उसकी तलाश में पुलस टीम मुंबई और जैपुर भी गई थी। बता दे कि एस मामले में सीम शिवरासिंग चोहान ने आज ही कड़ी कारवाई के नर्देश दिये हैं। बुदवार को दोपहर करीब दो बजे आरोपी दामपत जिला कोट में सरेंडर करने पहुँचे थे लेकिन पुलिस की घेराबंदी होने के चलते वे वहां से फरार हो गये। रात होते होते पुलिस की एक और खबर सामने आई है जिसमें आरोपी राहूल नमलानी को गरफतार कर लिया गया है वहीं उसकी पत्नी अभी फरार है। बता जा रहा है कि ओमेक सिटी वाइपास पर पुलिस को राहूल की सूचना मिल थे इस पर घेराबंदी कर राहूल की गाड़ी रोक कर उसे गरिफतार किया है। जबकि सू पुलिस पूरे मैनस से लगी थी और इसको टेकनिकल सर्वलेस पर ले रखा था इसके लिए हमने टीम अलग अलग स्टेट में वरवाना कर रखी थी और रेगुलर हर जगा पर चेकिंग वगरा भी लगा रखी थी। इसी के दोरान जो हमें जो देवास रोड पे हमेरे टेक रंगाबाद के बीच के जो छोटे-छोटे धाबे हैं होटल से इन में ये रुकता रहा कहीं भी राद बर नहीं रुकता था ओल डटाइम मूफ पर रहता था और फिर उसके की और अपना जो नंबर वगरा भी बंद कर दिया था इस और इसके बाद जो है कोई भी एक स्था आई इसका जगा नहीं बनाई थी इसने और इसके वज़े से इस आखिरकार ये पुलिस के जंगूल में फस गया अभी जो है बहुत प्लिम्लेरी स्टेज में है आज ही शाम में इसको हमने पकड़ा है और जो है इसके जो टेक्निकल एविडेंसेज है उसके कर तलाश में हम लगे हैं कि जिसमें हम इसके मेसेज़ वगरा रिकवर कर सके और रिकवरी करके फिर उसके बाद जो है अच्छा एविडेंस पॉर्टल पेश कर सके वाल फोन में भी वार्सप चैटिंग था हुआ है इसको अप्लियर कर चुका है मोईल को फोर्मेट कर चुका है यह सही है जबाद सही है कि इसने अपने पुमाईल को फर्मेट किया हुआ है